हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे स्नैक्स रेसिपी। ये स्नैक्स रेसिपी बनाना इतना आसान है और इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है। इसे सिर्फ दो चीज़ों से बनाई है और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे लिया है मैंने एक कप पोहा। पोहा में डालेंगे डेढ़ कप पानी और इसके बाद इसे धो लेंगे अच्छी तरह से। तो पोहा में पानी डालने के बाद इसको धो के इसका सारा गंदा पानी निकाल लेंगे और इसके बाद वापस से इसमें एक कप पानी और डाल के इसे पाँच मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो ये देखिए, अब ये पोहा अच्छी तरह से फूल चुका हुआ है। तो अब इसका पानी इस तरह से मुट्ठी में लेते हुए निचोड़ लेंगे और ये जो निचोड़ा हुआ पोहा है इसे अलग बाउल में डाल लेंगे। तो इसी तरह से सारे पोहे को पानी में से निकाल लेंगे निचोड़ के और वापस से बाउल में डाल के अब हम इसको मसल मसल के डो जैसा बना लेंगे। तो पोहा अच्छी तरह से फूल जाते हैं पानी में अगर इसे छोड़ दे चार से पाँच मिनट तक के लिए। उसके बाद अगर आप इसको मसलेंगे तो इस तरह से ये सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इसी तरह से हमें इसका डो बना लेना है। तो ये देखिए, इस तरह से ये डो बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स और एक प्याज बारीक कटा हुआ। यहाँ पे मैंने आधा इंच अदरक लिया है जिसको कि कद्दूकस कर लेंगे बहुत ही बारीक। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू जिसे कि कद्दूकस कर लिया है, या फिर आप हाथ से भी मैश कर सकते हैं आलू को। अब हम इसमें डालेंगे ड्राई रोस्ट किया हुआ मूंगफली जिसको कि दरदरा कूट लिया है। इसके साथ ही इसमें ऐड कर देंगे नमक स्वाद के अनुसार और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से पहले मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसका हम इसी तरह से मिक्स करते हुए डो बना लेंगे। तो ये देखिए, सभी चीज़ों को आपस में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और बहुत ही आसानी से इसका डो बनके तैयार हो जाएगा, क्योंकि पोहा भी सॉफ्ट है और आलू भी यहाँ पे उबले हुए हैं। तो यहाँ पे डो बनने के बाद हाथ पे मैंने थोड़ा सा तेल लगा लिया है। तेल या घी कुछ भी लगा के ऐसे चिकना कर ले जिससे कि हाथ पे चिपके नहीं। और एक बड़े से नींबू के साइज़ के आकार का डो ले लें यहाँ पे और इसको हाथ पे इस तरह से रोल करके इसको या फिर कटलेट का शेप दे दे या फिर पेड़े का शेप दे दे। तो ये देखिए, मैंने इसको चपटा गोल कर लिया है और किनारों से इस तरह से इसको चिकना कर लेते हैं। तो इस तरह से हम बाकी के सारे स्नैक्स बना के तैयार कर लेंगे।
तो गोल या ओवल आप कोई सा भी शेप दे दें, मैंने यहाँ पे पेड़े का शेप दिया है। एक और बना के दिखाती हूँ आपको। एक बड़े से नींबू के साइज़ के आकार का डो लेंगे और उसे हाथ पे गोल करते हुए इस तरह से चपटा कर लेंगे और किनारों को थोड़ा सा सेट करके इसे भी चिकना कर लेंगे। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। तेल यहाँ पे गरम हो चुका है और एक एक करके तैयार किए हुए स्नैक्स इसमें डालेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। थोड़ी देर बाद हम इसे पलट लेंगे। तो जब ये एक तरफ से हल्का सा सिक जाए तो इसे पलट के दूसरी तरफ से भी सिकने देंगे और इसी तरह से पलट पलट के हम इसे गोल्डन ब्राउन हो जाने तक अच्छी तरह से फ्राई करेंगे, जिससे कि ये बहुत ही बढ़िया क्रंची बनेगा। तो यहाँ पे थोड़ी देर बाद मैंने वापस से इसको पलट दिया है और आप देख रहे हैं इसका कलर हल्का सा चेंज होना शुरू हो गया है। तो इसी तरह से सभी तरफ से अलटते पलटते हुए हम ये स्नैक्स फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, अब ये स्नैक्स अच्छी तरह से तैयार हो गया है। तो गैस का फ्लेम यहाँ पे लो कर लेते हैं और इसे निकाल लेते हैं तेल में से। थोड़ा सा यहाँ पे कलछी को टेढ़ा कर देंगे जिससे कि एक्स्ट्रा ऑयल वापस पैन में चला जाए। और ये देखिए कितना बढ़िया तैयार हुआ है। इसी तरह से हम बाकी के भी सारे फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो दूसरा बैच भी मैंने इसमें डाल दिया है और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे फ्राई करेंगे। थोड़ी देर बाद पलट देंगे और इसी तरह से थोड़ी थोड़ी देर पे जब ये एक तरफ से सिक जाए तो पलट पलट के हम इसे सभी तरफ से फ्राई कर लेंगे। अब ये दूसरा बैच भी अच्छी तरह से फ्राई होके तैयार हो गया है। तो इसे भी निकाल लेते हैं तेल में से। कलछी को टेढ़ा कर देंगे जिससे कि एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए वापस पैन में। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया पोहा से बना हुआ स्नैक्स तैयार हो गया है। हमने यहाँ पे मूंगफली का इस्तेमाल किया है। इसका नट्टी क्रंच और टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे बनाइए। और यहाँ पे मैंने सारे फ्राई करके तैयार कर लिए हैं। अब ये थोड़े से ठंडे होने लगे हैं तो मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर से भी अच्छी तरह से फ्राई है ये और ऊपर से हल्का सा क्रंची है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा।